आप देख रहे हैं CN24 गेर कर फाइरिंग शुरू कर दी गोली लगने के बाद मा बेटी सडक पर गिर गई सोर सुनकर आसपास के लोगों की भीड पहुँची तो बदमाश फाइरिंग करते हुए फरार हो गए अस्थानी लोगों के सूचना देने पर पहुँची शाहपूर पुलिस परिवार वाल गटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुँचे डियाई जी ने बताया कि इस घटना में मा की मौत हो गई है वहीं घायल बेटी को मेडिकल कालेज में भरती करा दिया गया है और उनकी हालत खत्रे से बाहर है पुलिस हर पहलू से मामले की जाच कर रही है जल्द ही घटना क खुलाशा कर लिया जाएगा लोग कह रहे है कि करीब करीब तीन या चार राउंड फायर हुए उसमें जो लेडी थी जो बेतिया की माता थी उसको गंड शॉटिंग जीरी से उसको हस्पिटल में जाने के पाब उनको डेट दिख लिया किया गया है बेटी अभी ठीक है उन कि यह अग्जक्roleई घटना क्या है अभी है पता नहीं चल पाया है हो सकता है किस इसमें कोई प्रॉपर्टी या फैमिली या कोहीं भी मैटर निकला है लेकिन अभी हमने जो बेसिक पूश्टाच की है इसमें अभी पूरा क्लियर नहीं हो पाया है जल्दी ही हम इसको क्रैक करेंगे और यह हमारी बहुत टॉप प्राइरिटी की लिस्ट है इसमें महिला के विरुद्ध अपराद हुआ है तो हम चाहते हैं कि यह जल्दी से जल्दी वर्क आउट हो हमारे SSP जो गोरगपूर है उन्होंने अपने तरफ से तीन चार टीमें इस क्या है एक्जाक्ली और जल्दी हम इसका खुलासा करेंगे मुझे पूरा विश्वास है अपने गोरगपूर के टीम पर कि वह इसको जल्दी ही वर्क आउट करेंगे यह फ्यूचर में कभी ऐसी तरह की घटना नहीं हुई है यह अपने आप में अलग घटना है और हमको प इसके डीटेल डॉक्टर बता पाएंगे और भी लेकिन इस तरह की घटना है इसके मोटो आप जमीनी रंजिस लग रही है और हो सकता है देखिए मैं अभी इस पे कोई कमेंट नहीं करना चाहता हूं कि जमीनी रंजिस भी हो सकता है एक वन आफ दो मोटो तो हम लेकिन मैं म कोई काम काज करती नहीं है एलो मरी का नहीं है और आज लेकिन संडे था तो अपने घर से अपने नानी के घर जा रही है